सबसे पहला हम केस लेते हैं कि एज्यूम कीजिए आपके पास दो चार्जेस हैं, दोनों की पोलैरिटी सेम है और इनिशियली सिचुएशन में ये मेंशन किया गया है कि एक चार्ज जो है प्लस क्यू वो परमानेंटली फिक्स्ड है, मीन्स परमानेंटली रेस्ट पर रखा है कि ये मूव नहीं करने वाला, और इससे कुछ डिस्टेंस पे एक दूसरा चार्ज है प्लस क्यू नॉट, और प्लस क्यू नॉट चार्ज जो है वो इनिशियली इस डायरेक्शन में एक वी नॉट स्पीड से ट्रेवल कर रहा है। तो जैसे जैसे प्लस क्यू चार्ज इसके पास आएगा, इन दोनों के बीच में क्योंकि लाइक चार्जेस हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्सिव फोर्स बढ़ेगी और एक सिचुएशन आएगी कि इन दोनों के बीच में जो रिपल्सिव फोर्स होगा वो मैक्सिमम होगा और ये चार्ज प्लस क्यू नॉट उससे आगे मूव नहीं कर पाएगा। तो वो जो सिचुएशन आएगी वो कुछ इस तरीके से होगी कि मान लीजिए जो क्लोजेस्ट पोजीशन है जहाँ तक वो आ सकते हैं वो आर मिनिमम है। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद इस चार्ज पे नेट फोर्स जीरो हो जाएगा, जिसकी वजह से इसकी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी और ये उसके बाद रिपेल होकर वापस मूव करेगा बैकवर्ड डायरेक्शन में। तो ये जो डिस्टेंस होता है इसको हम closest distance of minimum, minimum closest distance call करेंगे। हमें इस आर मिनिमम के लिए वैल्यू कैलकुलेट करनी है। तो देखिए इस सिचुएशन में हमारे पास सिंपल सिंपल क्या है कि दोनों चार्जेस जो है अलोंग द लाइन ज्वाइनिंग काम कर रहे हैं, ठीक है, और एक चार्ज रेस्ट पे है और दूसरा चार्ज मूव कर रहा है। तो एज अ सिस्टम यहाँ पर हमारे पास बाहर से किसी भी तरह का कोई फोर्स काम नहीं कर रहा है इसके ऊपर, तो मैं यहाँ पर कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी अप्लाई कर सकता हूँ कि इस टाइम जो सिस्टम की इनिशियल एनर्जी है, kinetic energy of this system plus kinetic energy of this system, और जो फाइनल काइनेटिक एनर्जी होगी जो मिनिमम अप्रोच में आके सिस्टम क्रिएट होगा, वो एनर्जी जो होगी वो दोनों सेम होनी चाहिए। तो सिस्टम की इनिशियल काइनेटिक एनर्जी और सिस्टम की फाइनल काइनेटिक एनर्जी दोनों को मैं इक्वल करता हूँ according to conservation of energy. Initial energy हो जाएगी half M V naught square, और क्योंकि ये रेस्ट पर है तो इसकी काइनेटिक एनर्जी जीरो होगी, और क्योंकि अलोंग द लाइन ज्वाइनिंग है पोटेंशियल एनर्जी में कोई चेंज नहीं हो रहा है तो फाइनल काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी यहाँ पर जो हमारे पास ये सारी की सारी जो एनर्जी है पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी, और इस टाइम जो पोटेंशियल एनर्जी होगी सिस्टम की वो कितनी हो जाएगी, K Q Q naught upon R naught, ठीक है, क्योंकि इस टाइम चार्ज रेस्ट पे आ गया तो काइनेटिक एनर्जी जीरो और वो सारी की सारी एनर्जी सिस्टम को मेंटेन करने में यूज हो गई। ओके, तो अब मैंने जब इसको सॉल्व करने की कोशिश करी तो मेरा रिजल्ट आया R naught is equal to two K Q Q naught upon V naught square. Okay, तो ये हमारे पास इस पर्टिकुलर केस में जब दो charges along the line joining हमारे पास एक ही सेंट्रल एक्सिस पे काम कर रहे हैं और एक चार्ज परमानेंटली रेस्ट पे और दूसरा मूव कर रहा है, उस सिस्टम में क्लोजेस्ट अप्रोच निकालने के लिए हम कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी अप्लाई करेंगे और सीधा सीधा सॉल्व कर देंगे। अब दूसरा सिचुएशन हमारे पास ये है कि सेम केस है कि दोनों चार्जेस अभी भी अलोंग द लाइन ज्वाइनिंग है, लेकिन ये जो चार्ज था जिसको हमने प्रीवियस केस में रेस्ट पे रखा था, अब वो रेस्ट पर नहीं है। ये चार्ज मैं कह सकता हूँ इनिशियली रेस्ट पे है और ये चार्ज यहाँ से चलना स्टार्ट होता है, ठीक है। अब जैसे जैसे अब मैंने दोनों के मास अलग-अलग एज्यूम कर लिए, इसका मास m1, इसका मास m2। जब यहाँ से चलना स्टार्ट करेगा तो धीरे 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 ये इसके पास आएगा और एक सिचुएशन क्या आएगी कि जब इन दोनों पे नेट फोर्स सिस्टम बनेगा, नेट फोर्स जीरो हो जाएगी, उसके बाद दोनों पर इक्वल फोर्स लगेगा, इस पर लगने वाली फोर्स इसकी वजह से सेम होगी और इस पर लगने वाली फोर्स इसकी वजह से सेम होगी। तो उस केस में दोनों चार्जेस एक ही डायरेक्शन में सेम वेलोसिटी से ट्रेवल करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो उस सिचुएशन में जो इन दोनों चार्जेस के बीच में मिनिमम सेपरेशन होगा, इसको हम क्लोजेस्ट डिस्टेंस बोलेंगे अप्रोच की। बात समझ में आया? अब इसमें हम क्या करेंगे, अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर एनर्जी तो कंजर्व्ड है ही है, इसमें कोई डाउट नहीं है। दूसरी जो एक चीज कंजर्व्ड हो गई वो ये है इसका लीनियर मोमेंटम, क्योंकि बाहर से जो कोई एक्सटर्नल फोर्स है वो एक्ट नहीं कर रही है, नेट फोर्स जीरो है सिस्टम पे, तो हम कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम भी अप्लाई करेंगे। तो चलिए अप्लाई करते हैं। इनिशियल सिचुएशन ये है, फाइनल सिचुएशन ये है। तो इनिशियल मोमेंटम क्या हो जाएगा, M one V naught plus M two into zero, okay. और फाइनल सिचुएशन हो जाएगा M one plus M two into V. तो यहाँ सर है हमारे पास वी आ गया कि सिस्टम बनने के बाद जो कॉमन वेलोसिटी है जिससे वो एक ही डायरेक्शन में ट्रेवल कर रहे हैं वो कितनी होगी। ये वी हमारे पास in terms of V naught आ गया। सेकंड प्रीवियस की तरह हम कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी अप्लाई करेंगे, तो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी half M V naught M one V naught square plus zero, और फाइनल हमारे पास क्या हो जाएगी, क्योंकि सिस्टम यहाँ पे क्लोज आया और ये रेस्ट पे नहीं है, मूव कर रहा है, तो इनके पास काइनेटिक एनर्जी होगी, वो कितनी होगी, half M one plus M two into V square. लेकिन उसके साथ साथ क्योंकि सिस्टम बना है तो पोटेंशियल एनर्जी भी होगी are not की वजह से, ये हो जाएगी half M one plus M two into V square plus K Q Q naught upon R naught. तो इनिशियल एनर्जी जो है वो कितनी है, काइनेटिक एनर्जी, और फाइनल का जो एनर्जी है वो kinetic energy plus potential energy है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको सॉल्व करेंगे, वी की वैल्यू यहाँ से पुट कर दीजिए इस एक्सप्रेशन में, और सॉल्व करने के बाद हमारे पास एक्सप्रेशन बना R naught is equals to two M one plus M two upon M one M two into K Q Q naught upon V naught square. This is the expression for closest distance of approach of two charges, ठीक है। एक केस और पॉसिबल है यहाँ पे, वो केस ये है कि अगर ये ही दो चार्ज है और इनमें से ये जो चार्ज है परमानेंटली रेस्ट पे है और दूसरा चार्ज उससे कुछ डिस्टेंस पर काम कर रहा है, अलोंग द लाइन ज्वाइनिंग नहीं है अब, ठीक है। केस आ गया कि अलोंग द लाइन ज्वाइनिंग नहीं है, तब क्या होगा, मान लीजिए जो चार्ज है ये रेस्ट पर रखा है, परमानेंटली रेस्ट पर है, और दूसरा चार्ज इसकी जो लाइन ऑफ एक्शन है उससे डी डिस्टेंस पर इसी डायरेक्शन में ट्रेवल करता है।
We not speed से। इनिशियल वेलोसिटी कितना है? We not तो क्या होगा? जैसे जैसे इसको अप्रोच करेगा, इसकी वजह से एक फ़ील्ड जनरेट होगा, वो फ़ील्ड इस चार्ज पे फोर्स लगाएगा और वो रिपल्सिव फोर्स होगी तो इस चार्ज का पाथ थोड़ा सा ट्रेजेक्ट्री इस तरीके से बनेगी, बाहर की तरफ़ वो मूव करेगा। तो उस सिचुएशन में मिनिमम डिस्टेंस क्या होगी? अगर मैं इसकी ट्रेजेक्ट्री पर यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करता हूँ तो वो मिनिमम डिस्टेंस होगा। तो उसको मैं कॉल करूँगा यहाँ पर क्लोजेस्ट अप्रोच, ठीक है, are not call करूँगा। तो अगर मैं परपेंडिकुलर ड्रॉप करता हूँ, मान लीजिए परपेंडिकुलर इस पॉइंट पर आता है, इस पॉइंट पर अगर मैंने वेलोसिटी एज्यूम की कि वी हो गई, तो यहाँ पर क्या क्या चीजें कंजर्व होंगी? सबसे पहली बात, यहाँ पर एंगुलर मोमेंटम कंजर्व होगा, क्योंकि कोई टॉर्क नहीं लग रहा है यहाँ पर इस टाइम सिचुएशन के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो एंगुलर मोमेंटम कंजर्व हुआ और एनर्जी कंजर्व हो गई। तो सबसे पहले हम conservation of angular momentum apply करते हैं। कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम के अकॉर्डिंग एंगुलर मोमेंटम होता है लीनियर मोमेंटम इनटू सेपरेशन, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इनिशियली ये क्या है, एम वी आर होता है, तो m into V naught into distance कितना है, डी। इनिशियल मोमेंटम ये और final momentum m D into V, D क्या हो जाएगा यहाँ पे, are not, ठीक है। तो फाइनल मोमेंटम हो जाएगा एम we are not. यहां से आप क्या निकाल सकते हैं, वी की वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक। अब क्योंकि एनर्जी कंजर्व्ड है सिस्टम की, तो इनिशियल एनर्जी हमारे पास क्या हुई, काइनेटिक एनर्जी है, और फाइनल एनर्जी जो होगी potential energy plus kinetic energy होगी। सेम अप्लाई कीजिए यहाँ पे, half M V naught square plus half M V square plus K Q Q naught upon R naught. यहां से हम वी की वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे तो हमारी जो इक्वेशन है वो एक तरह से क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगी, ठीक है। आप इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करेंगे और सॉल्व करने के बाद आपको क्लोजेस्ट डिस्टेंस जो है वो मिल जाएगा। तो ये तीन डिफरेंट सिचुएशन हमारे पास बन सकती हैं और ये मैंने आपको एक एग्जांपल की तरह सॉल्व किया है ताकि हम किसी भी तरह की प्रॉब्लम हमारे पास आए हम उसको सॉल्व कर सकें, ठीक है। एक एग्जांपल लेते हैं इसी के ऊपर कि एक चार्ज पार्टिकल है Q1 जिसका मास m है, उसको प्रोजेक्ट किया है एक स्पीड v से एक दूसरे आइडेंटिकल चार्ज पार्टिकल की तरफ जो इनिशियली रेस्ट पर है। बात है इनिशियली एट रेस्ट मतलब मूव कर सकता है बाद में। Calculate the distance of closest approach of the system. ये एक तरह से सेकंड केस हमारे पास बन गया। तो ये हमारे पास सिचुएशन आ गई कि इनिशियली ये जो चार्ज है Q1 है, दूसरा भी आइडेंटिकल चार्ज है Q1, दोनों के मास भी सेम है, ये v speed से चल रहा है और ये इनिशियली रेस्ट पे है। तो क्लोजेस्ट अप्रोच पे आने के बाद दोनों एक कॉमन स्पीड से चलने लगेंगे, ठीक है। और उस टाइम इनके बीच में जो सेपरेशन होगा उसको मैं are not call करूँगा, मुझे are not निकालना है। तो सबसे पहले लीनियर मोमेंटम अप्लाई कीजिए, उसके अकॉर्डिंग हमारे पास v1 आ गया, हमारे पास v upon two, और कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी अप्लाई करेंगे कि initial energy is equal to final energy. Initial energy सिर्फ काइनेटिक एनर्जी और final energy kinetic energy plus potential energy है। एक्सप्रेशन आया, आप यहां से v1 की वैल्यू पुट कर दीजिए और आर मिनिमम कैलकुलेट कर दीजिए, ठीक है। कैलकुलेशन आप इजीली कर सकते हैं। इसे हम उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे जिसमें हमें डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच निकालनी होती है।
I hope कि मुझे आ, आपको ये बात समझ में आई होगी। चलिए एक एग्जाम्पल और लेते हैं। कह रहा है कि हमारे पास दो आइडेंटिकल रिंग है जिनके पास अनइक्वल चार्ज है। ये एक रिंग है जिस पे चार्ज प्लस क्यू है, ये एक रिंग है जिस पे चार्ज माइनस क्यू है। उनको एक कॉमन एक्सिस के अलोंग ए सेपरेशन पे रख दिया है। हमें बताना है कि इन दोनों के सेंटर पर जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो कितना होगा। अगर आप पोटेंशियल डिफरेंस निकाल सकते हो तो आप ये भी निकाल सकते हो कि यहाँ पर अगर मैं एक टेस्ट चार्ज रखता हूँ, उसको यहाँ से यहाँ तक ले जाने में कितना वर्क करना पड़ेगा, क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस निकल गया तो आप वर्क भी निकाल सकते हो। तो कुछ भी क्वेश्चन बन सकता है। चलिए सॉल्व करते हैं इस प्रॉब्लम को। देखिए, ये हमने एक डायग्राम ड्रॉ किया है कि एक रिंग हमारे पास ये है और एक रिंग ये हमारे पास है। अब देखो, अभी इस रिंग को भूल जाइए। इस रिंग की वजह से ये डी डिस्टेंस पे यहाँ पर एक पोटेंशियल होगा होगा या नहीं? तो इसकी वजह से यहाँ पर हम पोटेंशियल इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। हमने प्रीवियस लेसन्स में एक्सरसाइज निकाली थी कि किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं। के क्यू अपॉन are, are यहाँ पे ये आ जाएगा, ठीक है। अब मैं अगर यहाँ पर भी एक रिंग रख देता हूं, ये रिंग अपने आप में भी तो एक पोटेंशियल जनरेट करेगी यहाँ पे। इससे जो एक्सेल डिस्टेंस पे, आर डिस्टेंस पे जो पॉइंट, डी डिस्टेंस पे जो पॉइंट सी बी है, ये इस रिंग का सेंटर बन जाएगा। तो यहाँ पर जो टोटल पोटेंशियल होगा वो इसकी वजह से ये डिस्टेंस पे आएगा और इसकी वजह से सेंटर पे आएगा। तो टोटल पोटेंशियल कितना हो जाएगा हमारे पास? तो potential V C A due to on charge K Q upon R और due to another ring is equal to K minus Q upon R square plus D square. तो टोटल पोटेंशियल कितना हुआ, ये आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। इसी तरीके से इस पर जो चार्ज होगा वो, इस पर जो चार्ज होगा वो अपनी रिंग की वजह से सेंटर पे आएगा और इस रिंग की वजह से एक्सियल डिस्टेंस पे आएगा। तो इसी तरह हमने ये भी पोटेंशियल निकाल लिया। जब हमें दोनों पॉइंट पर पोटेंशियल मिल गया कि सी ए पर पोटेंशियल कितना हुआ और सी बी पर पोटेंशियल कितना हुआ, तो हम पोटेंशियल डिफरेंस निकाल सकते हैं। कैसे? कि पोटेंशियल डिफरेंस कितना होता है, V A minus V B. तो वी ए, ए पर पोटेंशियल कितना है रिंग पर, V C A minus V C B, दोनों वैल्यूज पुट कीजिए, ठीक है, और सॉल्व कर दीजिए, आपका ये डेल्टा we आ गया। इस क्वेश्चन में तो ये था, लेकिन ऐसा ही क्वेश्चन कंपटीशन में आया है जिसमें बोला है कि अगर इस रिंग के सेंटर पर एक चार्ज क्यू नॉट रखा है, उस क्यू नॉट को यहाँ से यहाँ तक ले जाने में टोटल कितना वर्क करना पड़ेगा। तो अगर आपके पास पोटेंशियल डिफरेंस आ गया तो वर्क डन आप निकाल सकते हो। वर्क डन कितना हो जाएगा, delta V into Q naught. तो अगर डेल्टा we आपने निकाल लिया, पोटेंशियल डिफरेंस निकाल लिया, तो उसको उस टेस्ट चार्ज से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपको यहाँ से यहाँ तक जाने में जो वर्क करना पड़ेगा वो निकल जाएगा, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम थी जो एक एग्जाम में आई हुई थी, तो मैंने उसको यहाँ पर लेने की कोशिश करी, इसको सॉल्व करने की कोशिश करी। इस तरह की बहुत सारी प्रॉब्लम्स आपके टेक्स्ट बुक्स में भी होंगी, तो आप उनको ज़्यादा से ज़्यादा ट्राई कीजिए, और कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो इसी वीडियो में, और मुझे पर्सनली मैसेज भी कर सकते हो, ताकि मैं उन प्रॉब्लम्स को आपकी सॉल्व करने की कोशिश करूँ। तो अगली आने वाली वीडियोस के अंदर हम कैपेसिटर्स को पढ़ना स्टार्ट करेंगे और सबसे पहले हम बात करेंगे कैविटीज़ क्या होती हैं, कैविटीज़ की वजह से फील्ड कैसे जनरेट होता है और इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्डिंग क्या होता है और प्लेट्स पर जो चार्ज जनरेट होता है वो किस तरीके से जनरेट होगा। बहुत इंटरेस्टिंग लेसन आने वाले हैं, लेसन नंबर नाइन और लेसन नंबर टेन। तो अगर आपको वो दो लेसन क्लियर हो गए तो आप डेफिनेटली कैपेसिटर्स को बहुत ईजिली सॉल्व कर सकते हो। सो, दोस्तों मेरे लेसन्स के साथ जुड़े रहिए। Thank.